तीन एक्स जमा दो को पाँच एक्स घटा सात से गुणा करें। यहाँ हम दो बाइनोमियल यानी द्विपदों को गुणा कर रहे हैं। मैं आपको वास्तव में ऐसा करने के दो समान तरीके दिखाने वाला हूँ। एक ऐसा तरीका जिसके बारे में शायद आपने कक्षा में सुना होगा, और ये याद रखने का एक मैकेनिकल तरीका है जिससे तेजी से हल निकाला जा सकता है, लेकिन यह आसानी से समझ में नहीं आता। और फिर एक तरीका ऐसा है जिसे आप जानते हैं और जो तार्किक भी है। तो पहले मैं याद रखने वाले तरीके का उपयोग करूँगा जिसके बारे में शायद आपको पता हो, और इस तरीके को हम फॉइल कहते हैं। मैं इसे यहाँ पर लिख देता हूँ। जब भी आपको कोई याद रखने के लिए एक नया नेमोनिक या स्मारक बताता है, इसका मतलब है कि आप एक मैकेनिकल प्रश्न हल करने जा रहे हैं। यहाँ फॉइल का मतलब फर्स्ट आउटसाइड यानी कि बाहर से पहला है। चलिए मैं इसे इस तरह से लिख देता हूँ, एफ ओ आई एल, जहाँ एफ का मतलब फर्स्ट यानी पहला है, ओ का मतलब आउटसाइड यानी बाहर की ओर है, आई का मतलब इनसाइड यानी अंदर की ओर, और फिर एल, इसका मतलब लास्ट यानी कि अंतिम है। मुझे इस तरह की चीजें इसलिए पसंद नहीं है क्योंकि जब आप 35 साल के हो जाते हैं तब आपको ये याद नहीं रहेगा कि फॉइल का मतलब क्या होता है, और तब हम ये याद नहीं रख पाएँगे कि बाइनोमियल यानी द्विपद को किस प्रकार गुणा किया जाए। लेकिन फिलहाल चलिए बस फॉइल को लागू करते हैं। तो यहाँ फर्स्ट से मतलब है कि हमें प्रत्येक बाइनोमियल यानी कि द्विपदों के पहले पदों को गुणा करना होगा। तो आइए तीन एक्स को पांच एक्स से गुणा करते हैं। अब आउटसाइड से मतलब हमें बाहर के पदों को गुणा करना होगा। तो इस स्थिति में तीन एक्स और ऋणात्मक सात है। इस तरह ये हो गया धनात्मक तीन एक्स गुणा ऋणात्मक सात। अब अंदर की ओर दो और पांच एक्स पद हैं। इस तरह से ये हो गया धनात्मक दो गुणा पांच एक्स। और अब आपके पास अंतिम पद शेष है। आपके पास दो और ऋणात्मक सात हैं। इस तरह से अंतिम पद हुए दो गुणा ऋणात्मक सात। तो यहाँ मूल रूप से आपको बस ये सुनिश्चित करना है कि आप हर पद को अन्य पदों के साथ गुणा करें। यहाँ हम मूल रूप से गुणा कर रहे हैं, विभाजन के गुणों का दो बार उपयोग कर रहे हैं। हम तीन एक्स को पांच एक्स घटा सात से गुणा कर रहे हैं। इस तरह से तीन एक्स गुणा पांच एक्स घटा सात, तीन एक्स गुणा पांच एक्स जमा तीन एक्स घटा सात के बराबर होता है। और हम इन पदों को पाने के लिए दो को पांच एक्स घटा सात से गुणा कर रहे हैं। फिर भी चलिए बस अपना उत्तर पाने के लिए उन्हें गुणा करते हैं। तीन एक्स गुणा पांच एक्स तीन गुणा पांच और एक्स गुणा एक्स के बराबर होता है।
इस तरह से ये हो गया 15x वर्ग। आप पहले इस x को इस x से गुणा करते हैं। इस तरह से आपको गुणा करने पर x वर्ग मिलता है। तीन की पांच से गुणा करने पर पंद्रह मिलता है। यहां पर दिया गया पद तीन गुणा ऋणात्मक सात ऋणात्मक इक्कीस के बराबर होता है और आपका x यहां पर आएगा। और अब आपका पद है दो गुणा पांच, जो कि दस के बराबर होता है। इसकी x से गुणा करने पर यह हो गया धनात्मक दस एक्स। और अब अंत में आपके पास ये नीला पद है दो गुणा ऋणात्मक सात, जो कि ऋणात्मक चौदह के बराबर होता है। और अभी तक हमारा काम पूरा नहीं हुआ है। हम इसे थोड़ा और सरल बना सकते हैं। हमारे पास एक जैसे दो पद हैं, वे ये हैं। आ, मैं एक नया रंग ले लेता हूं इसको बनाने के लिए। हमारे पास यहां x की घात एक वाले दो पद हैं या बस x वाले पद हैं। हमारे पास किसी मान का ऋणात्मक 21 है और 10 जोड़ते हैं, या दूसरे तरीके से आपके पास किसी मान का 10 है और आप उसमें 21 घटा देते हैं। अब आपके पास उस संख्या का ऋणात्मक 11 शेष रह जाएगा। आप दूसरे पद को यहां पर रखते हैं। आपके पास 15 है, 15x का वर्ग, और अब आपके पास आपका ऋणात्मक 14 है और ये हमारा काम पूरा हुआ। अब जैसा कि मैंने कहा, मैं आपको ऐसा करने का कोई दूसरा तरीका दिखाऊंगा। मैं आपको ये दिखाना चाहता हूं कि फॉइल को याद रखे बिना वितरण गुण हमें यहां किस तरीके से ले जा सकता है। तो वितरण गुण हमें बताता है कि हम देखो, अगर हम किसी पद को किसी संख्या से गुणा करते हैं तो उसको उस पद की हर संख्या को उस संख्या से गुणा करना होता है। इस तरह से हम 5x को 3 के साथ वितरित कर सकते हैं, या वास्तव में हम ऐसा कर सकते हैं। अच्छा, तो मैं इसे इस तरह देखता हूं कि हम 5x घटा सात को इस संपूर्ण पद को 3x जमा दो के साथ वितरित कर सकते हैं, क्योंकि हम बाईं ओर से संख्याओं को वितरित करते हैं, इसलिए मैं बस इसके क्रम को बदल देता हूं। अब 5x घटा सात तीन एक्स जमा दो लिखने पर भी यह व्यंजक समान रहता है। मैंने अभी-अभी दो व्यंजकों को स्वैप किया, यानी उनके स्थान की अदला बदली की, और हम इस पूरे व्यंजक को एक दूसरे से गुणा कर सकते हैं। अब अगर 5x घटा सात गुणा तीन एक्स कर दिया जाए तो क्या होगा? अच्छा, तो ये बस तीन एक्स गुणा पांच एक्स घटा सात हो जाएगा। तो मैंने बस पांच एक्स घटा सात गुणा तीन एक्स को वितरित किया है और इसमें मैं दो गुणा पांच एक्स घटा सात को जोड़ रहा हूं। मैंने अभी-अभी पांच एक्स घटा सात को दो के साथ वितरित कर दिया है। अब आप फिर से डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यानी वितरण गुण का उपयोग कर सकते हैं। हम तीन एक्स को पांच एक्स के साथ वितरित कर सकते हैं और हम तीन एक्स को ऋणात्मक सात के साथ वितरित कर सकते हैं।
यहाँ पर हम दो को पाँच एक्स के साथ वितरित कर सकते हैं और हम दो को इस ऋणात्मक सात के साथ वितरित कर सकते हैं। अब अगर हम ये इस तरह से कर दें तो हमें क्या मिलेगा? तीन एक्स गुणा पाँच एक्स। अगर हम तीन एक्स गुणा ऋणात्मक सात कर दें तो ये पद यहाँ पर इस तरह होगा। अगर हम दो गुणा पाँच एक्स कर दें तो ये पद यहाँ इस तरह होगा। अगर हम दो गुणा ऋणात्मक सात कर दें तो ये पद यहाँ इस तरह होगा। अब हमें वही परिणाम मिला है जो कि हमें फॉइल के साथ मिला था। अब अगर आप फॉइल के अनुसार करना चाहें और इस चरण को छोड़ना चाहें तो आपको जल्दी परिणाम मिलेगा। मुझे लगता है कि आपके लिए यह जानना ज़रूरी है कि यह वास्तव में किस प्रकार काम करता है। ऐसे में अगर आप 35 या 45 की आयु में ये भूल जाते हैं और आपको बायनोमियल यानी कि द्विपदों को गुणा करना पड़ता है तो आपको बस वितरण गुण याद रखना होगा।